मोदी है तो मुमकिन है, ये लाइन आपने बीजेपी नेताओं और गोदी पत्रकारों के मुंह से ना जाने कितनी बार सुनी होगी। और अब तो लगता भी है कि सच में मोदी है तभी ये सब मुमकिन है। अगर कोई और हमारे देश का प्रधानमंत्री होता तो देश की ऐसी दुर्दशा कभी नहीं होती। जिस नए संसद भवन की तारीफ मोदी और उनके चुनिंदा पत्रकार दिन रात करते रहते हैं, आज उस संसद भवन का दशा क्या है ये आप खुद देख लीजिए, अपनी आंखों पर विश्वास नहीं करेंगे। आपको ये भी पता होगा कि नरेंद्र मोदी जो भी काम करते हैं वो ऐतिहासिक हो जाता है। उसी तरह उनका यह काम भी किसी ऐतिहासिक काम से कम नहीं है। ये पूरा मामला क्या है जानने के लिए इस पूरे वीडियो को ज़रूर देखें। नमस्कार, मैं शशि और आप देख रहे हैं देशनीति।
देशनीति, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
दिल्ली में बुधवार को हुई भारी बारिश के दौरान नई दिल्ली संसद भवन के अंदर से चौंकाने वाली तस्वीरें सामने आई। parliament कैंपस में जहां से सांसदों की आवाजाही होती है, वहां गेट पर जलभराव की तस्वीरें सामने आई है। यही नहीं, नई संसद की लॉबी में छत से पानी टपकने की भी तस्वीर सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रही है। ऐसे में सोशल मीडिया पर यूजर्स ने इसके निर्माण कार्य को लेकर सवाल खड़े किए। एक यूजर ने लिखा, आपको पता है कि नई वाली संसद 1200 करोड़ रुपए की बनी है। आपको बता दें कि parliament की नई बिल्डिंग बने अभी एक साल भी नहीं हुआ कि इसमें पानी टपकने लगा। ये भारतीय जनता पार्टी जो चिल्ला चिल्ला कर कांग्रेस को भ्रष्टाचार की पार्टी कहती है, वो अब इस मामले पर चुप क्यों है? ये कार्य तो स्वयं पीएम मोदी के नेतृत्व में हुआ है, फिर इसमें इतना बड़ा भ्रष्टाचार कैसे हो गया? ये कोई आम जनता के लिए बनाया हुआ भवन नहीं है, ये देश का parliament है, जहां से देश के विकास के लिए फैसले लिए जाते हैं, जहां देश के लिए नियम और कानून बनाए जाते हैं। उस संसद भवन का ये हाल है। ये बात कभी किसी ने अपने सपने में भी नहीं सोचा होगा। अब एक बार आप सोचिए, जो सरकार नए संसद भवन को बनाने में सक्षम नहीं है, वो सरकार आम जनता के लिए सड़क, स्कूल, अस्पताल की व्यवस्था कैसे करेगी? बीजेपी के नेताओं की अगर बात आप गौर से सुनेंगे तो लगेगा कि इनके जैसे समाज सेवक दुनिया में हो ही नहीं सकता। लेकिन जब आप इनका काम ग्राउंड पर देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये कितने झूठे और कितने भ्रष्टाचारी हैं। ये नया संसद भवन कुल 1200 करोड़ की लागत से बना है, लेकिन आज इसकी छत से पानी टपक रहा है। इसका एक इलाज है कि मोदी जी को इसी पानी के नीचे खड़ा कर देना चाहिए और पूछना चाहिए कि कैसा महसूस हो रहा है।
कांग्रेस भारत के आज़ाद होने के बाद कई सालों तक देश में शासन किया। इस देश को कई कॉलेज, अस्पताल और सरकारी संस्थान दिया। साथ ही कांग्रेस पर कई सारे भ्रष्टाचार के आरोप भी लगे हैं। लेकिन जब से बीजेपी केंद्र में आई है तब से भारत को विश्व गुरु बनाने का डंका तो ऐसे बजाती है जैसे बीजेपी ने सच में इस देश का बेड़ा पार कर दिया हो। और सच आपके सामने दिख रहा है कि जो चीज़ भारत की जनता ने पूरे इतिहास में नहीं देखा था वो आज मोदी के राज में क्या-क्या देखने को मिल रहा है। इतना ही नहीं, अगर गलती से भी इस बार देश की जनता ने बीजेपी को वोट दिया होता तो आज ये इस देश का पता नहीं क्या कर रहे होते। अब देश की नई संसद भवन में बारिश का पानी आने को लेकर कांग्रेस ने सवाल उठाया है। कांग्रेस के सचेतक manickam tagore ने सोशल मीडिया पर पोस्ट किया और कहा, बाहर पेपर लीकेज, संसद में water leakage, राष्ट्रपति की ओर से इस्तेमाल की जाने वाली संसद की लॉबी में ऐसा होना मौसम संबंधी समस्याओं को उजागर करता है। ये पूरा घटनाक्रम इसका निर्माण पूरा होने के महज एक साल के बाद ही सामने आई है। कांग्रेस सांसद ने इसे गंभीर मुद्दा बताया और इस संबंध में लोकसभा में स्थगन प्रस्ताव का नोटिस भी दिया है। वहीं समाजवादी पार्टी के प्रमुख और उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने सोशल मीडिया पोस्ट में कहा, इस नई संसद से अच्छी तो पुरानी संसद थी, जहां पुराने सांसद भी आकर मिल सकते थे। क्यों ना फिर पुराने संसद चले, कम से कम तब तक के लिए जब तक अरबों रुपयों से बनी संसद में पानी टपकने का काम चल रहा है। अखिलेश ने आगे कहा कि जनता पूछ रही है कि बीजेपी सरकार में बनी नई छत से पानी टपकना उसकी सोच समझकर बनाई गई डिजाइन का हिस्सा होता है या फिर कोई नई चाल। बाकी संसद भवन में पानी टपकने वाले खबर पर आपकी राय क्या है, हमें कमेंट में ज़रूर बताएं और साथ ही हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।